17वीं लोकसभा का आज अंतिम दिन है और अंतिम दिन हमसे बात करने के लिए जदयू के नेता रामप्रीत मंडल जी हैं। वो उनसे जानते हैं कैसा अनुभव रहा है 17वीं लोकसभा में उनके पाँच सालों का, राम मंदिर पर ऐतिहासिक चर्चा की बात हो, श्वेत पत्र की बात हो, नए संसद भवन में एंट्री की बात हो, उसको लेकर उनका पूरा अनुभव कैसा रहा उस पर जानते हैं, उनसे जानते हैं। सर, क्या कहना है आपका, जो पाँच साल बीते हैं उसमें कैसा अनुभव रहा, आप दोनों सदनों के हिस्सा रहे, ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। एक्चुअली मेरा गला थोड़ा ये है, ऑपरेशन हुआ है। मुझे तो पाँच साल में दोनों सदनों का, पुराना पार्लियामेंट और नया पार्लियामेंट, दोनों में जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और सत्रहवीं लोकसभा खट्टा मीठा अनुभव रहा हम लोगों का, खास करके मेरे लिए। कुछ दिन दो साल कोरोना में गुजारे, कुछ साल हम लोग महागठबंधन में चले गए थे बीच में एनडीए से, अभी फिर हम एनडीए में आ गए। तो मैं अपने आदरणीय मुख्यमंत्री जी और आदरणीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि पाँच साल अच्छा तरह अच्छी तरह गुजरा। दूसरी बात, बरसों से रामलला का मंदिर जो अधूरा पड़ा हुआ था, सपना भारतवासियों का, वो सपना माननीय प्रधानमंत्री जी ने पूरा किए। 22 जनवरी को उन्होंने जो उद्घाटन करके देशवासी को जो एक संदेश दिए हैं, उसके लिए हम लोग सारे सांसद जितने भी हैं और देशवासी बिहारवासी की तरफ से उनका शुक्रगुजार है, उनको उनको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं।
सर, एक ऐतिहासिक बात आप लोगों के साथ ये रही है कि आप संसद भवन के दोनों सदनों, जो संविधान सदन है उसके और संविधान सदन के अलावा संसद भवन के नई इमारत, दोनों में आपने अनुभव किया है। ऐसे कौन से ऐसे अनुभव रहे जो पुरानी इमारत के दौरान, चर्चा के दौरान आपके सामने आए और नई संसद भवन के दौरान वो क्या रूपरेखा देखी आपने नई?
देखिए, मैंने बताना चाहता हूँ कि पुराने का अलग अनुभव था, नया का अलग अनुभव मुझे महसूस हुआ। नया जो है टेक्नोलॉजी बेहतर है पुराने से। पुराना का जो स्टेचू है, वहाँ का परंपरा जो है, सभ्यता जो पहले से जुड़ा हुआ था वो लेकिन अंग्रेज़ों के टाइम का था। अभी माननीय प्रधानमंत्री जी ने भारत के कला संस्कृति और टेक्नोलॉजी के साथ सुशोभित करके ये पार्लियामेंट बनाए हैं। बहुत अच्छा पार्लियामेंट है और आशा करते हैं कि फिर आप लोगों की दुआ, हमारी जनता की दुआ रहेगी, फिर हम 2024 में चुन करके आएंगे।
सर, आपने देखा होगा ये जो सत्र रहा है, 17वीं लोकसभा की बात करें तो ये पूरी तरह से ऐतिहासिक रहा है। इसी दौरान राम मंदिर का निर्माण भी हुआ, संसद भवन की इमारत की नींव भी रखी गई और इसी दौरान इसकी इसको उद्घाटन भी हुआ। मतलब किस तरह से आप देखते हैं नारी वंदन अधिनियम से इसकी विशेष चर्चा की शुरुआत हुई, कैसे आप देखते हैं नारी वंदन को लेके, प्रधानमंत्री की सोच को लेके?
देखिए, प्रधानमंत्री की सोच जो है, जैसा आप सब जानते हैं, इनके सोच उन्होंने कोरोना काल में बहुत शॉर्ट पीरियड में उन्होंने पूरे हिंदुस्तान को निजात दिलाया आपको कोरोना काल में, उनका नारी बंधन उन्होंने, राम मंदिर बनाकर उन्होंने, स्वच्छता अभियान उन्होंने, और बनारस में जहाँ से वो चुनाव लड़ते हैं वहाँ जो साफ सुथरा सफाई का उन्होंने जो अभियान चलाया पूरे देश में, उसको लोग बहुत एक प्रशंसा करते हैं और प्रशंसा के पात्र आदरणीय प्रधानमंत्री हैं।
सर, ऐसे कौन से अनुभव आपके रहे, ऐसे कौन से मुद्दे आपने इस दौरान उठाए हैं जिनको लेके आप सोचते हैं अगर ये मुद्दे इससे पहले नहीं उठ पा रहे थे, अपने क्षेत्र को लेके आपकी बात करें तो ऐसे कौन से ऐसे मुद्दे रहे जो आपके दिमाग में है इस 17वीं लोकसभा में जो क्षण बने, ऐसे कौन से प्रश्न थे, सवाल थे जो प्रश्नकाल के दौरान आपने उठाए?
देखिए, मेरा मुद्दा तो रेलवे का था। माननीय प्रधानमंत्री जी ने अधूरा सपना रेलवे का पूरा कर दिया मधुबनी झंझारपुर के लिए, जो चालू होने वाला है। एक मलाल रह गया कि हमारे मधुबनी जिला में एक भी केंद्रीय विद्यालय नहीं है, हमारे मधुबनी जिला में कृषि विद्यालय नहीं है। मैंने चार बार कम से कम माननीय मंत्री जी सबसे उठाया, वो मेरा अधूरा एक ठो मलाल रह गया और सपना रह गया। और हो सकता है आज मैंने माननीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी से मिला हूँ, उन्होंने कहा कि 2024 में जरूर आपका सपना पूरा होगा।